कि Hello Friends ,Gear up classes में आप सभी का स्वागत है जहर खंद jaagraphy के आज के classes में हम लोग देखने जा रहे हैं स्वन्रेखा-Nadी और स्वन्रेखा बहुदेशी परयोजना के बारे में इसके पहले की अधी क्लासेस आप लोग देखें तो उसमें मैंने बताया था दामुदर नदी और दामुदर नदी घाटी पर्योजना के वारे में जो भारत में होने काले किसी भी एक्जाम्स के लियाज से वह काफी इन्पोर्टेंट टॉपिक है और उसको आप लोग रिवाइच कर सकते हैं आज की जो क्लासेस में हम लोग देखने जा रहे हैं इनमें से काफी महतपुर्ण नदी है जारखंड की और उस नदी का नाम है स्वर्न रेखा नदी कि यह नदी इतिहास में किस नाम से विख्यात रहा होगा स्वर्न रेखा जो दो वर्ड से बना हुआ है स्वर्न एंड रेखा कहने का मतलब है गोल्ड एंड इसको इस्ट्रिक भी करते हैं एंड लाइन तो इस्ट्रिक आफ गोल्ड या लाइन आफ गोल्ड को हम लोग करते स्वन रेखा बेसिकली वास्तिविक्ता यह है कि जो स्वन रेखा नदी की बालू है ऐसा माना जाता है कि इसके बालू में सोना के कन पाए जाते हैं और आज भी एहमान निता व्यापत है कि स्वन रेखा नदी है जिसके बालू में सोने का यंस भी पाए जाता है इसे लिए इ जदे आपको यह परस्ण पूछा जाए जेरकंड की किस नदियों में बालू के एंस पाय जाते हैं तो आप लोग लेहाजा नाम से ही उस अमसर को डुन्ड सकते हैं स्वन्रिखा नदी जब हम लोग स्वन रेखा नदी के बारे में बात करते हैं तो हम लोग इसकी सिर्वाती स्रोत के बारे में देखते हैं यदि आप लोग देखें तो यहाँ पर आपको जो लोकेशन मिलेगा वो रांची का लोकेशन मिलेगा और राची के दक्षिन पस्चिम में चले आईए इस अस्थान पर यहाँ पर यहाँ पर एक गाव है जिसका नाम है नगडी गाव और इस गाव से आतरा सुरू होती है स्वन रेखा नदी की और यहां से यह प्रारंब करते करते यह जाती है और इस परकार से यह बे आफ बेंगॉल में चली जाती है मैं कुछ इंपॉर्टन फैक्ट से यहां पर बताता हूँ यह जो नगडी गाव है यह नगडी गाव राची जीला के पिसका ब्लॉक में पड़ता है और यहां से यह प्रारंब होकर क्यानिकी हम लोग कह सकते हैं कि यह जारखंड से इसका स्रोत प्रारंब होकर के यह कुछ वेश्ट बेंगॉल में परवेश करती है और फिर वेश्ट बेंगॉल के बाद पुनह जारखंड में परवेश करती है और फिर जारखंड से निकल करके या उडिसा में प्रवेस करती है और इसके बाद या बंगाल की खाड़ी में अपना जल विसरजित करती है तो इस दो जो सुचनाएं हैं इन से हमको दो चीज़ें पता चली यदि हम लोग स्वन रेखा नदी का स्रोत देखें तो स्रोत कहां पर है यह गाव यदि देखें तो ये नग्री हैं यthen हम लोग परकल देखें सब्सकीन की तो ये पिसका है और हमाल जीला देखें हैं तो वह दोवाटी है अब और मत्पर प्रश्ण पूछा जाता है यहां से कि बताओ कि स्वन रेखा नदी की जो स्रोत है या प्रारंभ है वो कहां से निकलती है स्वन रेखा नदी की इस पठार से निकलती है तो यदि आपको इस प्रकार का प्रस्ण पुछा जाए तो दोनों चीजें आप लोग ध्यान रखिए जब पठार की रूप में ऑप्सन में दिया रहे तो हम लोग राची का पठ पठार राची का पठार से निकलती है राची के पठार को जब हम आप लोगों को बता रहे थे तो मैं वहाँ पर बता रहा था कि इस पठार से बहुत सारी नदिया निकलती है तो यदि चारों पठार के रूप में रहे तो आप लोग राची का पठार लिख सकते हैं इससे भी विरहत अस्तर को इदी कंसीडर करके option बनाया जाए तो आप लोग इस चीज को पठार में लिख सकते हैं छोटा नागपूर का पठार तो काफी चीजें यहां से आप लोगों को पता चला किसी भी रूप में हम लोग देख सकते हैं यदि आप से प्रस्न पुछा जाता है क इस्वन रेखा नदी कहां से निकलती है तो option नगड़ी भी हो सकता है पिसका भी हो सकता है राची भी हो सकता है राची का पठार भी हो सकता है और छोटा नागपूर का पठार भी हो सकता है इसलिए इन सारे चीजों को आप लोग ध्यान में रखें काफी important है दूसरी चीज बंगाल की खाड़ी में अब जब हम लोग बंगाल की खाड़ी में बात करते हैं तो एक चीजें असपश्ट हो जाती है कि जारखंड की कोई भी नदी ले लो चाहे उत्तरवरती नदी ले लो या दक्षिन वरती नदी ले लो वो अपना जल किसी न किसी नदी में विसरजित किया है बड़े नदियों में विसरजित किया है इसके बाद वो जाकर के आखिर कर समुद्र में अपना जल को विसरजित किया है लेकिन स्वन रेखा नदी एक लोता एक ऐसी नदी है जारखंड की जो बिना किसी नदियों में अपना जल प्रवाहित किये ये बंगाल की खाड़ी में अपना जल प्रवाहित किया है और कई बार एसा प्रस्ण जारखंड के परिक्षाओं में पूछा जाता है कि बताओ वह जारखंड की कौन सी नदी है ज जो स्वतंतर रूप से बंगाल की खाड़ी में मिलती है जाकर के तो इस बात को भी आप लोग ध्यान रखें कि स्वतंतर रूप से स्वतंतर रूप से अपना जल बे ओफ बेंगॉल में विशर्जित करने वाली जारखंड की एक मात्र नदी इस बातों को भी आप लोग भखोवी ध्यान लखें अब एक जो मत्पुन जानकारी स्वन रेखा नदी के बारे में है जब यह जारखंड से निकल करके उडिसा में प्रवेश करती है तो उडिसा में प्रवेश करने के बाद जब यह बंगाल की खाड़ी में मिलती है तो पोर्ट का निर्मान उडिसा सरकार के द्वारा हाली में किये जाने का प्लान है और इस चीज को भी ध्यान में रखा जाएगा कि जहरखंट की कौन सी नदी है जिस नदी के उपर में उडिसा सरकार ने एक पोर्ट के निर्मान करने की योजना प्रस्तावित किया है तो इस बा इसकी लंबाई पर अब देखो लंबाई में हम लोग दो तरह से देखेंगे एक टोटल लेंथ क्या है और दूसरा लेंथ ही जारखंड क्या है जब हम लोग टोटल लेंथ की बात करते हैं तो स्वन रेखा नदी नगडी से निकलने के बाद बेवा बेंगोल में जल विसरजि जिस जगह से जारखंड से निकलती है यहां पर इसके बीच की जो दूरी है वह है तू थर्टी थरी किलो मिटर वैरी वैरी इनपॉर्टेंट है तू थर्टी थरी किलो मिटर को भी ध्यान में रखना अत्यंत आवस्यक हैं तीसरी एक महत्पुर्ण चीजें जब हम लोग य परवाह के बारे में यदि हम चीजों को देखें परवाह स्वन रेखा रिभर की परवाह के बारे में तो एक बार ऐसा प्रसन पुछा गया है कि बताओ स्वन रेखा नदी किस दिसा से होकर के बहती है तो इस बात को भी भली भाती है आप लोग ध्यान में रखें इसकी ये जो दिसा है यही स्वन रेखा नदी के बहने की दिसा है लियाजा हम लोग कह सकते हैं कि स्वन रेखा नदी दक्षिन पुर्व की और बही है तो इस बात की और इस बात को भी ध्यान में रखना अत्यन तावस्यक है जब हम लोग परवाह के बारे में बात करते हैं तो एक प्रसन हमारे माइन्ड में आता है, कि यह किन-किन राज्जों से हो करके बहती है, तो आप लोग देख सकते हैं भीजिलाईच करके कि यह जखरخंड है, यदि हम लोग राज्जी के बारे में बात करें, तो ये जहारखंड यहां पर ये कुछ लोकेशन आप लोग वेश्ट बेंगॉल का एंड यहां पर आप लोग देख सकते हैं ये उडिसा का लोकेशन है तो इस बात को भी बखोबी दिहान में रखें यह तीन राज्जों से होकर के बहती है जहारखंड वेश्ट बेंगॉल और ओडिसा यदि आप लोगों से एक और इंपोर्टेंट प्रस्न पुछा जाए जब हम लोग जहारखंड की बात किये तो जहारखंड के कौन से जीले से होकर के बहती है यह ऐसा भी प्रस्न दिया जा सकता है कि यह किस जीले से होकर के नहीं बहती है क्योंकि जहारखंड की तीन महत्पुन जीलों को पार करती हुई उडिसा में परवेश्ट करेगी यदि यहाँ पर देखें तो यह है आपका राची जीला यह है आपका राची जीला प्लस में यह हम लोग देखें यहाँ पर आपका कुछ दूरी तक यह सराइकेला खरसावाँ परवेश्ट करती है और इसके बाद में यह पूरवी सिभुम पूरवी सिभुम तो इस बातों को ध्यान में रखना अत्यंत आवस्यक है कि यह जारखंट के किन किन जीलों से ओकर के यह प्रवाह मार्ग बनाती है तो इन सारे चीजों का प्रवाह के मार्ग के संबंद में कुछ बातों को ध्यान में रखना अत्यंत आवस्यक है आप लोग इस चीज़ का स्क्रीन सॉट ले लीजिए थेंक यू आप लोग स्क्रीन सॉट इसका ले चुके होंगे और इसके बाद में हम लोग एक महत्पुन फैक्ट्स को देखेंगे वो है इसकी सहायक नदियों के बारे में यदि मैं इसके सहायक नदियों के बारे में आप लोग ध्यान से देखें यहां से भी प्रस्ण पुछे जाने की काफी प्रबल संभावना है कि कौन सी नदियां स्वर्ण रेखा की सहयक नदियां है या कौन सी नदियां स्वर्ण रेखा की सहयक नदियां नहीं है तो इस चीजों इस प्रकार के प्रस्ण को ध्यान में रखें एक यहाँ पर आपको एक location मिलेगा जिसका नाम है बहरागोडा आपको एक अस्थान मिलेगा बहरागोडा बहरागोडा के बारे में काफी famous एक current affairs है जारखंट से समंदित कि यहाँ पर जो उड़े देश का आम नागरिक के plan के तहत में कि 100 हवाइई इड़े बनाए जाने की प्रयोजन है जिन में से एक हवाइईड़ा आपका बहरागोडा में भी है इस बात को ध्यान में रखें और बहरा गोडा के पास में ही एक नदी बाई तरब से मिली है बाई कहने का मतलब है जब इदर से चलिएगा तो दा आई आपका उपर ही होगा स्वन रेखा के लिए तो बाई तरब से एक नदी निकलती है जिसका नाम है डूलूंग नदी कि डूलूंग रिभर इसके उपर में आप लोग देखें इस घाट सिला के जैश्ट नीचे में यहां पर एक है हील रिभर हील रिभर उसके बाद में एक काफी फेमस रिभर है इस अस्थान पर यह आप लोग देखें इसका नाम है गारा गारा रिभर उसके बाद में आप लोग एक और रिभर को देखें जो काफी फेमos है और इस अस्थान पर यहां पर आपको इस प्रकार से मिलेगा और यह मयूर भंज डिष्टिक से निकलती है मयूर भंज जीला से डिष्टिक से निकलती है यह उडिसा की एक जीला है और इसका नाम है खरकई रिभर खरकई रिभर यह स्वन रेखा रिभर की सबसे बड़ी सायक नदी है हमेशा यह एक्जाम में पुछा जाता रहा है दुसरी बात एक और नदी आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा इस बात को ध्यान में रखें इसका नाम है संजय रिभर संजय रिभर इसके उपर में एक और रिभर आपको यहाँ पर दिखेगा जिसका नाम है करकरी या करकारी रिभर का जाता है इसे दूसरी एक और रिभर को आप लोग ध्यान में रखें इस अस्थान पर ही एसे निकल करके और मिलती है जिसका नाम है काची रिवर very famous रिवर है ये मैं बताऊंगा काची रिवर के विशेषता के बारे में भी और एक रिवर यहाँ पर आपको मिलता हुआ नजर आएगा जिसका नाम है राडू रिवर और इसी अस्थान पर जब हम आप लोगों से बात कर रहे हैं तो यहाँ पर एक और रिवर नजर आएगी जिसका नाम है बहमी रिवर तो यह सब सारे जो सहयक नदिया है इन सारे रिवर को आप लोग बार-बार प्रैक्टिस करके रिमाइंड रखें याद रखें कि कौन-कौन सी सहयक नदिया है जो स्वन रेखा किया है अब एक important parts के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ इन सहयक नदियों पर कि कौन-कौन से डेम बने है बेरी-वेरी important टास्क है यह अब यदि हम लोग डेम के बारे में देखें तो डेम के बारे में यही हम लोग देखते हैं तो जहां पर हमने हील रिभर बताया इस अस्थान पर आप लोग देखें एक डेम यहां पर मिलेगा जिसको हम लोग कहते हैं गालूडी डेम गालूडी डेम या बैराज अब यहां पर दो सब्द आ गया एक डेम और एक बैराज तो एक महत्पुन प्रस्ण उठता है कि डेम और बेराज में अंतर क्या है इस बात को भी बखुबी जान लें डेम मतलब होता है कि पानी का रिस्टोर करने के लिए जो हम लोग रेस्ट्रिक्संस डालते हैं नदियों में वो होता है डेम लेकिन पानी की धारा को डिवाइट करने के लिए जो हम लोग रेस्ट्रिक्संस डालते हैं उनको कहते हैं बेराज तो बिल्कुल कन्फुजन नहीं होना चाहिए डेम्स और बेराज में बेराज में हम पानी को कंट्रोल करते हैं और फिर अपने नुसार से छोड़ते हैं इस तरह के सन्यंत्र का इस्तमाल करते हैं हम लोग नदियों में वो बेराज होती है जबकि डेम्स में हम लोग पानी को रेस्टोर करके हम लोग विविन प्रयोजनों में उसका इस्तमाल कर एक डेम मिलेगा इसी अस्थान पर इस अस्थान पर आपको एक फैमस यहां पर देखिए लोकेशन एक डेम मिलेगा जिनका हम लोग कहते हैं इस डेम का नाम है चांडिल नामा का स्थान पर यह है चांडिल डेम तो यह चांडिल डेम आप लोग ध्यान में रखें दूसरा एक डेम आपको यहां पर दिखाई देगा इस अस्थान पर जिसका नाम है डिमना डेम डिमना डेम आपको एक और नदी एक डेम आपको यहां पर दिखाई देगा जिसका नाम है पालना डेम यह काफ़ी फेमस है जो स्वर्ण रेखा नदी के ऊपर में आपको एक डैम दिखाई देगा आप इस अस्थान पर देखें ऊपर में इसका नाम है गेतल सूद डैम गेतल सूद डैम और गेतल सूद डैम के बारे में हाली फिलाल में जहारखंड सरकार ने इसको इको टूरिज्म के रूप में डेवलाप करने की योजना बनाई है दूसरी बात यहाँ पर एक सॉलर पावर प्लांट लगाने का भी योजना है जिससे लगभग डेड़ सूद मेगावाट बिजली के प्रोडक्शन करने की योजना जहरखंड सरकार ने रखी है तो करेंट अफेर्स के कुछ फैक्ट्स भी है गेतल सुद डेम पर प्रस ने ऐसा भी पुछा जा सकता है कि बताओ गेतल सुद डेम किस नदी पर है तो आप लोग बखोबी आंसर के रूप में स्वन रेखा नदी चुन सकते हैं और स्वन रेखा पर जो अन्नी डेम हम तो डिमना डेम के बारे में तो डिमना रिजर बेयर भी है यदि आप लोग दालमा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखें वन जी अभ्यारन यदि देखें तो आपको यहीं पर मिलेगी मैं डिटेल में बताऊंगा लोकेशन वाइज वन जी अभ्यारन को भी और अभी उसी अभ्यारन में भी डिमना डेम है इस बात को आप लोग ध्यान में रखें आपको खरकई नदी जो स्वन रिखा नदी का सबसे प्रमुख नदी है इस नदी के उपर में भी आपको दो प्रमुख डेम मिलेगा यदि आप लोग सराई के ला के पास में यदि गोविंदपूर के इलाके को देखें तो गोविंद पूर सराइक इलाके ही आसपास में एक डैम आपको मिलेगा जो परमुक्ता लोकेशन इस अस्थान पर पड़ेगा और इसको हम लोग कहते हैं इचा डैम ध्यान रखें इचा डैम और एक और डैम आपको मिलेगा आपको एक और डैम मिलेगा इस जगह पर जो डैम आपको दिखाई देगा यह है गजिया डैम यह गजिया डैम है और जो इचा डैम है वो चकरधरपूर के आसपास में दिखेगा इचा डैम तो इस बात को बिल्कुल बखुबी ध्यान में रखें कन्फूजन नहीं होना है खरकई नदी के उपर में इचा डैम और गजिया डैम है और बाकी इन सारे डैम के बारे में हम लोगों ने जाना इसका भी आप लोग स्क्रिंशॉट ले लिजिए थेंक्यू अब हम लोग देखते हैं स्वन रेखा जो नदी है इसके बारे में हम लोगों ने डैम देखा तो जब डैम हमने देखा तो उनके कुछ परियोजन थे हमने पिछले क्लासेस में बताए भी थे कि जो सबसे बड़ी डैम का परियोजन होता है बनाने का वो बहुत परियोजन होते हैं जिन में से हम लोग सिचाई के भी कारी करते हैं मतस्य पालन के भी कारी करते हैं वहां से बिद्यूत प्रोडक्शन का भी काम करते हैं पेजल की भी समस्या का निदान करते हैं नहने दोने में भी दैनिक जीवन में हम लोग उसका इस्तमाल करते हैं इस प के टॉपिक्स में पढ़ेंगे कि डेम बनाने का कौन-कौन सा डिफेक्ट है फिलाल हम लोग देखते हैं कि यह जो स्वन्र रेखा बहुत देशी परियोजना है इस परियोजना में क्या-क्या मुख्य कि चीजें प्रस्तावित है कभ इसका प्रारंभ हुआ है कि इस देश के द्वारा प्रारंभ किया गया है इसका बेनिफिट कौन से स्टेट्स ले रहे हैं और इन सारे चीजों को हम लोग देखेंगे अभी स्वन रेखा नदी घाटी परियोजना के बारे में तो आईए हम लोग देखते हैं स्वन रेखा नदी घाटी परियोजना अब देखो स्वन रेखा नदी घाटी परियोजना जो है यह परियोजना का जो प्रारंब किया गया था इसका प्रारंब 1982-83 में किया गया था लेकिन इसका जो शुरुवात हुई थी स्वन रेखा नदी का इस स्वन रेखा नदी पर इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए वो तीन राज्यों ने शुरुवात की थी जहरखंड सरकार, बंगाल की सरकार और उडिसा की सरकार ने मिल करके एक एग्रिमेंट पर साइन किया था और वो जो एग्रिमेंट था उस एग्रिमेंट पर जो साइन हुआ था वो 7 अगस्त 1978 में साइन किया था अब देखो 1978 में ही प्रारम हो जाती है इस पर्योजना के विकास की आदार सिला रखी गई है कई बार एसा प्रस्न पूछ लिया जाता है कि बताओ स्वन रेखा नदी घटी पर्योजना का प्रारम किस पंचवर्सी योजना में किया गया है तो इस बात को आप लोग ध्यान में रखें जो 78 है वो 1974 टू 1979 के बीच में आता है और ये पंचवर्सी योजना था फिफ्ट फाइप इयर प्लान तो बिल्कुल आप लोग इस बात को ध्यान में रखें कि स्वन रेखा नदी घाटी पर्योजना का प्रारम किस पंचवर्सी पर्योजना में किया गया है तो पाँचवी पंचवर्सी योजना पर्योजना में किया गया है इस बात को आप लोग भली भाती ध्यान में रखें ये जो पर्योजना है ये संजुक्त पर्योजना है और कई बार एक प्रस्ण पूछ लिया जाता है कि यह किसके द्वारा support किया जाता है किसके initiative किसके support से शुरुवात किया गया है तो हम लोग कह सकते हैं कि इसका जो प्रारंब किया गया है वो by World Bank के support से किया गया है तो आप लोग इस बात को भी ध्यान रखें यदि आपको ऐसा प्रस्ण पुछा जाता है कि स्वन रेखा नदी घाटी परियोजना किसके सहयोग से संचालित की जा रही है तो वो है विश्व बैंक के सहयोग से संचालित किया जा रहा है तो इस बातों को भी आप लोग ध्यान में रखें दूसरी चीजे है इस परियोजना के उपर में जो सीचाई परियोजना है ये सीचाई परियोजना भी है या स्वन रेखा नदी घाटी परियोजना से जो सीचाई होती है उसको हम लोग करते हैं स्वन रेखा नदी रिवर वहली सीचाई परियोजना तब देखो ये परियोजना भी इन तीनो राज्यों की परियोजना है वेश्ट बेंगॉल जारखंड और उडिसा की और ये जो परियोजना है ये परियोजना जिस दो नदियों के उपर में ओपरेट किया जा रहा है वो दोनों नदी है स्वर्ण रेखा और खरकई रिभर तो खरकई रिभर और स्वर्ण रेखा रिभर ये दोनों रिभर पर इसको ऑपरेट किया जा रहा है दूसरी बात यदि आप लोग देखें इस परियोजना के बारे में तो पिछली बार जो एकजाम हुआ था में कितने प्रमुख परियोजना ये संचालित की जा रही है और आंसर में दिया गया था दस और यदि आप उन दसों प्रमुख परियोजनाओं को देखें तो उन में से एक परियोजना ये भी है स्वन रेखा नदी घटी परियोजना भी उस परियोजनाओं में एक है तो आ विरहत पर्योजनाय कूल जारखंड में एट है तो एट विरहत सिचाई पर्योजना में से एक अब यहां पर एक सब्द का इस्तमाल कि हमने विरहत सिचाई पर्योजना कहने का मतलब होता है कि एसी सिचाई जिसमें 10,000 hectare area से अधीक हम लोग irrigation का काम करते हैं उनको कहते हैं विरहत परियोजनाएं और जहरखंड में कूल 8 है विरहत परियोजनाएं जिनमें से 1 ये भी है और 10 परमुफ परियोजनाएं हैं जिनमें से 1 ये भी है तो इन दोनों बातों को भी आप लोग बखुबी ध्यान से रख कि एक सिचाई विरहत परियोजनाओं मैंसे या एक परियोजनाएं रही है अभी जो हम एक परमुफ चीजें यहां पर बताने जा रहे हैं वो है कि यह जो परियोजनाएं संचालित की जा रही है इनमें से दो बांध है दो बांध को और दो बैराज को मिला करके यह विर्जना के तहत में इस्तИंमाल किया गया है वह दोनों बांध है एक है चांडिल battery और दूसरा है ईचा बांध है और दो जो बैराज का इस्तिमाल किया गया है इसमें एक है गालूडी वेराज गालूडी वेराज और दूसरा है गजिया वेराज गजिया वेराज तो इस बात को भी आप लोग ध्यानमें रखें यह से भी प्रस्न को दिया जा सकता है कि बताओ स्वन रेखा परयोजना की अंत्रगत में किस बांद के थुर्व या उपरेट की जा रही है तो वहाँ पर एक औप्सन या दोनों ये भी करके आपको इस प्रकार से दिया जा सकता है या इन चारों में से कोई एक औप्सन में दे करके आपसे डिमांड किया जा सकता ह किसी भी तरीके से आपसे प्रस्ण पुछा जा सकता है कि डैम किस नदी पर है या इस प्रोजेक्ट के अंतरगत में कौन-कौन से डैम आते हैं या इस प्रोजेक्ट के अंतरगत कौन सा डैम नहीं आते हैं या एक प्रोजेक्ट किस के द्वारा संचालित की जा रही है किन राज जी इसका बेनेफिट ले रहे हैं तो बहुत सारे प्रस्ण इनसे बनाए जा सकते हैं और सभी प्रस्णों का आंसर आप इस सारे पूरे फैक्ट्स और फिगर्स और इस मैपिंग और सायक नदियों के थर इस बात को जरूर आप लोग कमेंट करके बताएं यदि आप लोगों को पसंद आता है तो जल्दी जल्दी और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेयर करें सब्सक्राइब करें बेल आइकन की घंटी जरूर दबाएं ताकि अगले वीडियो का सीधा नोटिपिकेशन सबसे पहले आपको मिले और इसका बेनिफिट ज्यादा से ज्यादा इस्टुडेंट उठा सके और इससे हम प्रभावित हो करके और नई वीडियो को बनाने के लिए हम निव एनरजी का जो है वो सोर्स का को फाइंड आउट कर सके थेंक्यू